यूट्यूब ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार दोस्तों, मुद्दा हर रोज़ बनते हैं, किस्से हर रोज़ बनते हैं, घटनाएं हर रोज़ होती हैं, लेकिन उन घटनाओं पर हम एक पकड़ नहीं बना पाते हैं। लेकिन आज हम एक ऐसी घटना के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जो आपको भी झकझोर कर रख देगी। दिल्ली के बवाना, वैसे तो देखा जाए तो कुछ नहीं था, एक नॉर्मल सी बिल्डिंग थी जिसमें हर रोज़ मजदूर आते जाते थे, काम करते थे, फिर वो अपने घर जाते थे, अपने बच्चों के साथ, अपनी बीवी के साथ टाइम गुजारते थे। लेकिन एक दिन ऐसा आया जिसमें उस बिल्डिंग में अचानक से धमाके होने लगे। लोग परेशान थे कि आखिर में वो धमाके हो क्यों रहे हैं। लेकिन जब लोगों को सच्चाई पता चली, लोग बेहद परेशान हो गए। कुछ लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा था कि उनके आसपास कोई ऐसी जगह है जहाँ पे ऐसी घटना हो सकती है। दरअसल उस बिल्डिंग में पटाखों का गैरकानूनी काम चल रहा था। बिल्डिंग मालिक ने प्रशासन से उस चीज़ की मोहलत ली थी कि इस बिल्डिंग में सिर्फ गुलाल बनेंगे। गुलाल जिन्हें हम होली में और बाकी फेस्टिवल में रंगोलियां बनाने और ऐसी तमाम चीज़ों में यूज़ करते हैं, जो कि एक जब इंसान खुश होता है तो एक दूसरे को गुलाल लगाकर खुशी जाहिर करता है। गणेश चतुर्थी से लेकर दुर्गा अष्टमी तक उस गुलाल का यूज़ होता है। लेकिन प्रशासन की एक बड़ी लापरवाही के चलते सत्रह लोगों की जान चली गई। उन सत्रह लोगों में कुछ घरों की माँ थी, कुछ बेटियां थीं, तो कुछ पति थे और कुछ बच्चे थे। लेकिन उस सत्रह लोगों की मौत का जिम्मेदार आज कौन है? सरकार अपना रोना गाती है, सरकार आपस में एक दूसरे को विरोध करती है कि वो ये नहीं कर रहे, वो वो नहीं कर रहे हैं, लेकिन कोई इस चीज़ को कौन देखने आएगा जो इन गरीबों के साथ आज हुआ। ज़्यादा विरोध होने पर सीधे सीधे ये कह दिया जाता है कि इनको मुआवजा दिया जाएगा। चलिए मैं मान लेता हूं कि मुआवजा दिया भी जा रहा है, कितना दिया जाएगा? पाँच लाख रुपए, दस लाख रुपए। क्या दस लाख रुपए किसी की ज़िंदगी वापस ला सकता है? मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ। उन लोगों ने दिन रात मेहनत कर कर ये सोचा था कि आज मैं अपने बच्चों को कुछ बनाऊंगा। हर दिन वो पैसे जोड़ते थे और उसको आकर घरों में गिनते थे कि अब कितने पैसे मेरे पास इकट्ठा हो गए हैं जिसे मैं लेकर अपने बच्चे का भविष्य बना सकता हूँ। लेकिन उनका भविष्य आज पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है, जो सिर्फ और सिर्फ प्रशासन की लापरवाही है। हमें प्रशासन से ये उम्मीद थी कि प्रशासन इन सब चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से संभालेगा, लेकिन प्रशासन ने भी वही किया। अपनी लापरवाहियों का और अपनी गलतियों का हमेशा से प्रशासन ने लोगों के सामने ये कह के टाल दिया कि ये तो भाई हमें मालूम ही नहीं था। जब उस फैक्ट्री मालिक को पकड़ा गया जिसका नाम था मनोज जैन, मनोज जैन के साथ एक और व्यक्ति था जो ललित गोयल था। ललित गोयल और मनोज जैन ने मिलकर इस बिल्डिंग में ये कारोबार शुरू किया था। क्या कोई भी पुलिस नहीं आई वहां पे? क्या प्रशासन ने ये जहमत उठाने की कोशिश नहीं की कि उस बिल्डिंग में आखिर ये काम कैसे चल रहा है, किसने उस बिल्डिंग में इस काम को करने के लिए परमिशन दी है? सुप्रीम कोर्ट ने भी आए दिन ये बैन लगाती है कि इन सब जगहों पे पटाखे नहीं बनेंगे। पटाखे हमेशा बनेंगे तो एक खुली जगह पे बनेंगे जो कि शहर से काफ़ी दूर होगी, लेकिन उसके बावजूद भी लोग ऐसा करते हैं और लोगों की जान को निगलते हैं। ऐसा ये पहला केस नहीं है, ऐसे कई केस हो चुके हैं जो कि आपको अक्सर सुनने को मिलते हैं और वो बात पूरी आकर ख़त्म होती है सिर्फ और सिर्फ मुआवजे पे। सरकार अपनी तरफ से मुआवजा देकर ये सोचती है कि हम बिल्कुल फ्री हो गए हैं। अब सरकार इस चीज़ से बिल्कुल पीछे हट जाती है कि हमने मुआवजा दे दिया है, उनका परिवार पल जाएगा, हमें कोई टेंशन नहीं है। फिर वो अगला लाइसेंस पास करेंगे और सत्रह लोगों की जान जाएंगी और उनके घर उजड़ेंगे। कुछ दिन रोना होगा, कुछ दिन गाना होगा, अखबारों में, मीडिया में, हर जगह पूरा ये सब फैल जाएगा कि ये लोग मर गए, सरकार इनको मुआवजा दे रही है और सरकार चुप बैठ जाएगी। लेकिन क्या इतना ही काफ़ी है? आप सोचिए, जो उस फैक्ट्री में कुछ बच्चे काम कर रहे थे जो सिर्फ और सिर्फ अपना पेट पालने के लिए काम कर रहे थे, और हो सकता है कि उनके माँ बाप ये सोच रहे हो कि ये भविष्य में कुछ करेंगे, लेकिन उन बच्चों का भविष्य वहीं पर ख़त्म हो जाता है। दोस्तों, मुद्दे तो बहुत हैं, लेकिन उन मुद्दों में जो जज्बात छुपे हैं वो हम आपको बताएंगे, क्योंकि हम हैं Khabrain Abhi Tak, एहसास सच का।